ललनपुर गाँव में एक बाजार लगता था बाजार में एक रामू नाम का एक आदमी आम बेचता था उसका दुकान बहुत अच्छा चलता था क्योंकि रामू आम खुद के बगीचे से लेके आता था उसका परिवार खुशी खुशी रहते थे कुछ दिन बाद एक आदमी उसके दुकान के पास आया उसने देखा इसका आम का दुकान बहुत चल रहा है मैं भी अब यही करूँगा अगले दिन उसने रामू के सामने ही पास में दुकान खोली लेकिन उसने देखा कि उसका दुकान नहीं चल रहा है तो उसने एक प्लान बनाया और रात में रामू के बगीचे में जाकर उसके पेड़ में एक दावा डाल दिया जिससे आम अब मीठा नहीं होगा अगले दिन रामू जैसे ही आम बेचना शुरू किये और कुछ लोग वहीं आम खाए तो बोलने लगे इशकाम मीठा नहीं है कोई मतलो इसका आम कहकर सब लोग उस आदमी के पास गए और आम लिये खरीदने लगे रोज ऐसे ही होने लगा किरात रामू अपने बगीचे के पास बैठा था तभी उसने देखा कि उसके आम में कोई दावा डाल रहा है रामू समझ गए पूरा बात उसने जाकर गाम वालों से ये सब बात दिया फिर सब लोग मिलकर उस आदमी की जम के पिटाई किये